नमश्कार बहुत बहुत स्वागत आपका निज्वल इंडिया में मैं हूँ आपके साथ प्रद्यम्र शर्मा इस वक्त की बड़ी खबर सामने आ रही है जा पर किसान आंदोलन का पचासवा दिन सरकार से नौवे दौर की बाचीत होगी लेकिन बाचीत रहेगी बे नतीजा या निकलेगा समादान ये सबसे बड़ा सवाल है सरकार पर कानून वापसी पर जोड़ दे रहे हैं किसान कानूनों को वापस ले जाने की मांग से पीछे नहीं हटेंगे किसान साफ तौर पर इस बात का जिकर किसानों ने कर दिया है किसान आंदोलन का आज पचासवा दिन सरकार से नौवे दौर की ये बाचीत होगी लेकिन सबसे बड़ा सवाल ये है क्या इस बाचीत से हल निकलेगा या फिर बे नतीजा ये बाचीत रहेगी ऐसे मैं सरकार पर कानून वापसी पर लगातार किसान जोड दे रहे हैं लेकिन अब ये देखने वाली बात हो जाएगी कि किस तरीके से इस वारता के बाद कोई समाधान निकलता है या नहीं इस वक्त की बड़ी और एहम कवर न्यूजवल इंडिया आप तक पहुचा रहा है कि वे सरकार के साथ नौवे चरण की बादचीत में हिस्सा लेने हैं लेकिन उन्हें इस बादचीत से ज़ादा उम्मीद नहीं है क्योंकि वे इन कानूनों को वापस लिये जाने इसे कम किसी भी फैसले के लिए राजी नहीं होगी ऐसे में नौवे चरण की बादचीत में किसान आंदूलन को हो चुके हैं लेकिन अब ये जरूर देखने वाली बात होगी कि आज कोई समाधान होता है या फिर ये वारता बे नतीजा रहती है सुप्रीम कोट ने मंगलवार को कृशी कानूनों के खलाफ डाली गई याचका उपर सुनवाई के बाद इन पर चर्चा के लिए एक समिती का गठन किया था किसानों ने इसका विरोध भी किया है उनका कहना है कि वो बाचीत के लिए सरकार के पास जाने को तयार है लेकिन वो किसी समिती के सामने नहीं जाएंगे क्योंकि कानून सरकार का बनाया हुआ है और अदालत कोई कानून रद नहीं कर सकती है हाला कि विश्ली बैटक में किशी मंतीर नजेंद सिंग तोमर ने कहा था कि उन्हें शुक्रवार को हो रही बाची से सकरत्मक पहिणाम निकलने की उमीद है वो पहले भी कई बार केंद्र सरकार की इन बैटकों से हल निकालने की आशा जता चुके है हो सकता है कि किसान संगठनों की सरकार के साथ आज आखरी बैटक हो क्योंकि सुप्रीम कोट की समिती की पहली बैटक 19 जन्वरी को होने की समामना है ये समिती इन कानून पर चर्चा करने के बाद कोट को अपनी रिपोर्ट सौपी की